हेलो फ्रेंट्स आइम सिद्धेश ठक्रेंड वेलकम डुमाय चैनल जैसा कि आप देख रहे हैं ये एक पर्टिकुलर्ली मॉडिलर किचन का ट्रे मैंने यूज किया हुआ है और ये ट्रे मैंने मेरे टर्टल्स को बास्किंग करने के लिए सनलाइट में जब आप बास्किंग करते हो टर्टल्स को तो उसके लिए आप यूज कर सकते हो ये ट्रे का ये ट्रे बहुत ही बेनिफिशल है क्योंकि इससे आपके ट्रटल्स इधर उधर कई घुएंगे नहीं और प्रापर उनका बास्किंग होगा उनको सनलाइट प्रापर मिलेगा और उनके शेल्स जो है आप यह ट्रोंग होगे तो यह जो ट्रे है यह आप अण engineer के लिए सब्वेरे बास्किंग के लिए 15 मिटके लिए। यूज कर सकते हो इंवटेट पोजीशन में आपको यह ट्रे में अपके टर्टल्स इंवंठेट यह ट्रे है उसको आपको रखना हे उसमें ट्रटल्स को प्रॉपर बास्किंग हो इसके अलावा ये ट्रे का और एक बहुत बड़ा बेनिफिट है जो कि मैं अभी बताने जा रहा हूँ तो परटिकुलरली जैसे कि आप टळल एकुरियम में के टटल्स अरख सकते हो आप पर अगर आप के मैं घर में टर्टल्स को रखना चाते हो घर के रूम के अंदर व्हकरे तो आप यह पार्टिकुलर लिट अवार यूज सकते हो यह चले में आप मैं आप आपके टटल्स को रात को रखोगे तो ये अब परिस पीप्रुडियूर अच्छेल्टर होगा टर्टल्स के लिए और उसमें टर्टल्स सिक्यूट फिल करेंगे जैसे कि आपको रात को ग्यारा से सबेरे छे बज़े तक आप रात को यह ट्रे में टर्टल्स को रख सकते हो जिससे कि उनका भी प्रॉपर स्लिप हो जाए और यह पर्टिकुलर ट्रे में बहुत अच्छा सिक्यूट खुद को फिल करेंगे तो आप जब भी घर के अंदर में अगर टर्टल्स को ऐसा रखना चाते हो तो ऐसे यह ट्रटल्स ट्रे में आप उनको रख सकते हो यह ट्रटल्स ट्रे आपको कई भी एवेलेबल हो जाएगा मार्केट में मिल जाएगा कोई भी इंटेर डिजाइनर या फिर मॉडिलर कीचन वाला है तो यह मॉडिलर कीचन का जो ट्रे रहता है यह जाली वाला ट्रे तो यह आपको इजीली एवेलेबल हो जाएगा और यह वैसे बहुत पोजिशन में मैंने रखा हुआ है तो इन्वर्टेड पोजिशन में इसलिए रखना पड़ता है कि अगर इसको आप अगर सीधा रख दोगे तो यह जो ओपन उसका एरिया है यह अगर उल्टा रख दिया तो ओपन एरिये से टर्टल्स आपके निकल जाएंगे तो इसको इन तो यह आप एक बहुत अच्छा अल्टर्नेटिव है रात को आप इसमें टर्टल्स को रख सकते हो अगर आपके पास अप स्पेस नहीं है और आप घर के अंदर टर्टल्स को रखना चाते हो अधर्वाइस आपके पास गार्डन है या फिर एक छोटा टेरेस है तो उसमें आप टर्टल्स को आराम से रात्तू रख सकते हो थैंक यू